दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Healthy Forever पे। आज हम आपके लिए बेहद हेल्दी और टेस्टी चटनी के बारे में जानकारी लेके आए हैं, यानी कि चुकंदर की चटनी। ये चटनी ना सिर्फ स्वाद में लाजवाब है बल्कि आपकी सेहत और ओवरऑल हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इसलिए मैंने ज़रूरी समझा कि इस चटनी के बारे में आपको जानकारी दी जाए। इसका स्वाद लाजवाब होता है और इसके सेहत के लिए भी बहुत सारे फायदे और बेनिफिट्स होते हैं। फायदों की अगर हम बात करते हैं तो देखिए, आपके ब्लड सर्कुलेशन को और हार्ट की हेल्थ को अच्छा रखता है। चुकंदर में आयरन की मात्रा होती है तो खून की कमी को भी पूरा करता है, हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है और साथ ही साथ इसके अंदर जो राई है या जीरा है या हींग है, ये ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाते हैं और आपकी ओवरऑल जो हार्ट की हेल्थ है उसको इम्प्रूव करते हैं। इसके अंदर जो फ्लेवोनॉइड्स हैं वो हार्ट को ताकत देते हैं और ये ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने में मदद करता है। जो उसका दूसरा फायदा होता है डिटॉक्सिफिकेशन का। चुकंदर की चटनी के अंदर बहुत सारे जो है एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, ये लीवर को डिटॉक्स भी करता है, शरीर से गंदगी निकालता है। इस तरीके से अगर आपका लीवर ठीक रहेगा और शरीर से सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल जाएंगे तो आपकी ओवरऑल हेल्थ जो है वो बहुत अच्छी रहेगी और ये फैटी लीवर में भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। नंबर तीन, इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा होती है जो आपके पाचन तंत्र को स्वस्थ रखती है और कॉन्स्टिपेशन को, कब्ज को भी कम करती है। ये कम कैलोरी वाला एक पोषण है जिससे वजन को कम करने में भी बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। चुकंदर की चटनी बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे करीब देखिए दो मीडियम साइज के चुकंदर कद्दूकस किए हुए, एक कप नारियल वो भी कद्दूकस किया हुआ, हरी मिर्च दो या तीन स्वाद अनुसार, इमली का एक छोटा सा टुकड़ा भीगा हुआ, जीरा एक छोटा चम्मच, राई एक छोटा चम्मच, कुछ आठ से दस कड़ी के पत्ते, एक चुटकी हींग और नमक स्वाद अनुसार। साथ में ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून का तेल करीब एक बड़ा चम्मच और कुछ धनिया पत्ती। अब बात करते हैं चुकंदर चटनी को बनाने के तरीके के बारे में। तो सबसे पहले देखिए, आप एक पैन में जो है ना वो ऑलिव ऑयल जो जैतून का तेल है उसको डाल दें। जब तेल गर्म हो जाए तब इसमें एक छोटा चम्मच राई डाल दें, इसको चटकने दें और अब इसमें एक छोटा चम्मच जीरा और एक चुटकी हींग डाल दें। इसके बाद जो हमने कड़ी पत्ते लिए थे उनको भी इसमें डाल दें और उनको थोड़ी देर तक भून लें। अब कद्दूकस किए हुए चुकंदर को पैन में डाल दीजिए और करीब तीन से पाँच मिनट तक आप इसको मीडियम आंच पर भूनें। जब चुकंदर थोड़ा नरम हो जाए तब इसमें कद्दूकस किया हुआ नारियल डाल दें और इसको अच्छे से मिला लें। अब इसमें जो आपने हरी मिर्च ली थी दो तीन और जो भीगा हुआ इमली का टुकड़ा था उसको भी डाल दें, स्वाद अनुसार नमक डाल दें। इस मिक्सचर को पाँच से सात मिनट तक हल्की आंच पर पकाएं ताकि जितनी भी सामग्री है वो अच्छे से मिल जाए और चटनी गाढ़ी हो जाए। अब इस मिक्सचर को ठंडा होने दो और फिर मिक्सचर में डालकर इसको अच्छे से पीस लें। ध्यान रहे चटनी को बहुत ज्यादा बारीक नहीं करना, इसको थोड़ा सा दरदरा ही रखें। तो देखिए हमारी चुकंदर की चटनी तैयार है। अब इसे एक बर्तन में निकाल लें और ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल के सजा लें।
तो देखिए इसको आप पराठे पे, रोटी पे, सैंडविच पे या किस स्नैक के साथ खा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी चुकंदर की चटनी की रेसिपी और उसके हेल्थ बेनिफिट। तो चटनी का इस्तेमाल करें और comment करके ज़रूर बताएं कि इसके स्वाद कैसा था और आपसे इसको फ़ायदे कौन-कौन से मिले। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो देखिए चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लें, वीडियो को Like करें और Share करें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें। Thank you, धन्यवाद।